बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम।
Mmm, tasty.
जी हाँ, आज हम बनाएंगे बहुत ही टेस्टी tori ki sabzi। इसे हम थोड़ा सा रवायती स्टाइल से हटके बनाएंगे। बहुत ही सिंपल से मसाले हैं, बहुत ही आसान recipe है। मैं इसे चिकन के साथ रेडी करी हूँ, आप चाहें तो चिकन स्किप कर दें। तो चलें इस दुआ के साथ आज की वीडियो का आगाज़ करते हैं कि अल्लाह आप सबका दस्तरखान सजाए रखे और हम सबको सेहत और ईमान का रिज़्क़ अता फरमाए।
Mmm, tasty.
जी तो कुछ लोग इसको हल्का सा रगड़ के इसके छिलके उतारते हैं, लेकिन मैं जब भी इसे बनाती हूँ अच्छी तरह से इसके छिलके उतार लेती हूँ। आप जैसे चाहें इसके छिलके उतार सकते हैं, ये आप पे डिपेंड करता है। अब हमने इसकी कटिंग करनी है और आपने इस साइज़ में इसकी कटिंग करनी है। बहुत ही पतले पतले स्लाइसेस नहीं होने चाहिए, थोड़े से आपने इसको थिक स्लाइसेस में, मोटे स्टाइल में काटना है, ठीक है, ताकि पकने के बाद भी इसकी थोड़ी सी शेप हमें नज़र आए। अगर बहुत पतले स्लाइसेस में इसको हम काटेंगे तो ये बिल्कुल मिक्स हो जाएंगे। काटने के बाद इसे हम पानी में डिप करके रख देंगे क्योंकि ये काली हो जाती है। जब भी तोरी का सीज़न होता है इसे अपनी डाइट में ज़रूर शामिल किया करें, क्योंकि ये जिगर की गर्मी को ज़ायल करती है और जिन लोगों को कॉन्स्टिपेशन का मसला है उसे भी ये हल करती है। तो यहाँ पे सबसे पहले हम अपनी कढ़ाई में ऐड करेंगे कुकिंग ऑयल। आप चाहें तो इसे देसी घी में भी बना सकते हैं और सरसों के तेल में भी बना सकते हैं। सरसों के तेल को साफ़ करने की तीन recipes मैं आपसे शेयर कर चुकी हूँ। उन तीनों वीडियोस का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा इंशाल्लाह। अच्छा, मट्टी की कढ़ाई में आंच को आपने दरमियाना ही रखना होता है। अगर हम आंच को थोड़ा सा तेज़ करते हैं तो अंदर चीज़ जलने की बजाय ये खुद ही जलना शुरू हो जाती है। तो यहाँ पे मैंने दो दरमियाने साइज़ के प्याज को बारीक बारीक स्लाइसेस में काट लिया है। मैंने अपनी किसी recipe में पहले मट्टी की कढ़ाई को यूज़ किया था तो किसी ने पूछा था कि आप इसे कैसे वॉश करती हैं। तो इसे वॉश करने के लिए कोई भी बर्तन धोने वाला साबुन या लिक्विड इस्तेमाल नहीं किया जाता है, बल्कि इसे चावल के आटे से साफ़ किया जाता है। तो प्याज़ों को हमने बहुत ज़्यादा ब्राउन नहीं करना है, जस्ट हल्का सा गोल्डन कलर देना है। और जब तक प्याज हमारे हल्के से गोल्डन कलर में आएंगे, हम यहाँ पे दही लेंगे। दही यहाँ पे मैंने डेढ़ कप लिया है और ये खट्टा नहीं होना चाहिए और अच्छी तरह से फेंटा हुआ होना चाहिए। इसमें मैंने एक चम्मच नमक ऐड किया है, आधा चम्मच हल्दी ऐड की है, आधा चम्मच साबुत ज़ीरा ऐड किया है, एक चम्मच पिसा हुआ खुश्क धनिया ऐड करेंगे, एक चम्मच पिसी हुई सुरख मिर्च, इसे आप अपने पसंद के हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। आधा चम्मच ही इसमें लहसुन पाउडर ऐड करेंगे क्योंकि हमने इसमें चिकन ऐड करना है। अब तमाम अज्जा को दही में अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे और इधर हमारे प्याज अच्छी तरह से गोल्डन हो चुके हैं। अब इसमें हमने चिकन ऐड करना है। चिकन मैंने यहाँ पे हाफ़ के जी लिया है। आपका टाइम वेस्ट ना हो इसलिए मैंने वीडियो की स्पीड को थोड़ा सा तेज़ किया है। दरमियानी आंच पे चिकन को इतना भूनेंगे कि इसका कलर चेंज हो जाए। अगर आपके घर में सब्ज़ी शौक से नहीं खाई जाती है तो इसे चिकन के साथ बना के देखें, इंशाल्लाह जो लोग नहीं खाते वो भी खाना शुरू हो जाएंगे। अगर चिकन शौक से नहीं खाया जाता है तो इसे मटन के साथ बनाएं, लेकिन सब्ज़ी को अपनी डाइट में ज़रूर शामिल करें। चार से पाँच मिनट चिकन को हमने इसमें भूना है और इसका कलर चेंज हो चुका है। अब इसमें हमने दही ऐड की है। जब आपने दही ऐड करनी है किसी भी चीज़ में तो चूल्हे की आंच को आपने स्लो कर देना है, ठीक है। और दही डालने के बाद या तो इसमें थोड़ा सा पानी ऐड कर दिया करें या इसे फ़ौरन मिक्स किया करें, वरना दही की फुटकड़ियाँ बन जाती हैं। अच्छा, यहाँ पे मैंने आधा चम्मच पेपरिका पाउडर भी ऐड किया है। अगर आपके पास पेपरिका पाउडर नहीं है तो आप कश्मीरी सुरख मिर्च जो होती है वो भी ऐड कर सकते हैं। वो बहुत तेज़ नहीं होती है, जस्ट इससे इसका कलर बहुत अच्छा आ जाता है। तो जैसे ही दही ने थोड़ा सा अपना पानी खुश्क किया है, इसमें हमने Tori ऐड कर दी है। यहाँ पे चिकन हमारा 80% तक गल चुका है। आपने देखा जब हमने Tori ऐड की तो अच्छा खासा इसने ऑयल भी रिलीज़ कर दिया था। इस पॉइंट पे चूल्हे की आंच को आपने थोड़ा सा तेज़ ही रखना है, क्योंकि अगर आपने इस पॉइंट पे चूल्हे को स्लो रखा तो ये बहुत ज़्यादा पानी छोड़ देती है। जैसे जैसे Tori नरम होगी ये नीचे की तरफ बैठना शुरू हो जाएगी। यहाँ पे Tori मैंने एक किलो से थोड़ी सी कम ली थी। छिलके उतारने के बाद आप समझें इसका वेट आधा किलो ही रह गया होगा। चार से पाँच मिनट हम इसे तेज़ आंच पे पकाएंगे। उसके बाद चूल्हे की आंच को दरमियाना कर देंगे और इसे कवर कर देंगे। इस दौरान चिकन में जो कच्चापन रह गया है वो भी ख़त्म हो जाएगा और Tori भी इंशाल्लाह अच्छी तरह से गल जाएगी। बस तीन से चार मिनट के लिए ही इसे कवर करके पकाएंगे।
और उस।
उसके बाद चूल्हे की आंच को तेज़ कर देंगे और इसका पानी खुश्क करेंगे। अब आपने जितनी इसकी ग्रेवी रखनी है उस हिसाब से आप इसे पकाएं। मैं इसमें थोड़ी सी ग्रेवी रखना चाह रही थी, इसलिए मैंने इसे मज़ीद चार से पाँच मिनट के लिए तेज़ आंच पे पकाया था। अपनी पसंदीदा ग्रेवी रखने के बाद चूल्हे की आंच को स्लो कर देंगे और इस पर ढेर सारा धनिया स्प्रिंकल करेंगे। सब्ज़ धनिया आप इसमें जितना ज़्यादा ऐड करेंगे ये उतनी ही टेस्टी लगती है। अल्हम्दुलिल्लाह ये इतनी टेस्टी बनी थी, घर में जो बच्चे इसे नहीं खाते थे उन्होंने भी इसे बहुत शौक से खाया अल्हम्दुलिल्लाह। बस आपने कोशिश करनी है कि जो दही इसमें ऐड करना है वो ज़्यादा खट्टा नहीं होना चाहिए, वरना इसमें दही की बहुत ज़्यादा खटास फील होती है। मेरे चैनल की वीडियोस को अल्हम्दुलिल्लाह बहुत से लोग देखते हैं, लेकिन सिर्फ पाँच परसेंट ऐसे लोग हैं जो कि इसके सब्सक्राइबर्स हैं। वीडियो में अगर आपको दो परसेंट भी कुछ अच्छा लगता है तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर किया करें प्लीज़, क्योंकि ये हमारे लिए एक इनाम से कम नहीं होता है। अल्लाह आप सबका दस्तरखान सजाए रखे और हम सबको सेहत और ईमान का रिज़्क अता फरमाए। अल्लाह हम सब के रिज़्क में कसरत से ज़्यादा बरकत और आसानी अता फरमाए। रुके रुके सुने, जाने से पहले वीडियो को लाइक कर दें, अच्छी लगी तो शेयर कर दें और सब्सक्राइब करने के बाद बेल का आइकन भी ज़रूर प्रेस करें। जज़ाकल्लाह। मेरी नेक्स्ट वीडियो तक अल्लाह हाफिज़।
अल्लाह हाफिज़।